Hi friends, welcome to my channel Stock Rider. So friends, stock analysis video में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे indiabulls housing finance limited इस स्टॉक के बारे में। स्टॉक का 52 वीक का हाई है 313, 52 वीक का लो है 127। क्वांटिटी आज ट्रेड हुई है पचपन लाख इकसठ हज़ार पाँच सौ बयालीस, डिलीवरी क्वांटिटी ग्यारह लाख सत्रह हज़ार चार सौ दो, परसेंटेज ऑफ डिलीवरी 20.09। तो डिलीवरी परसेंटेज तो कम है क्योंकि मैं 25% की जो डिलीवरी होती है उसको अच्छा मानता हूँ। इसी स्टॉक के बारे में एक न्यूज़ है, कुछ दिन पहले कुछ न्यूज़ चल रही थी कि इंडिया बुल हाउसिंग अपने म्यूचुअल फंड बिजनेस को बंद करने जा रही है। तो अभी आज ये न्यूज़ आई है, CCI approves transaction for divestment of mutual fund business of indiabulls housing finance subsidiaries to grow. तो ये अब डाइवेस्टमेंट हो रहा है, तो इनके म्यूचुअल फंड के बिजनेस को डाइवेस्टमेंट की मंजूरी मिल गई है और ये न्यूज़ आप India Infoline dot com website पर पढ़ सकते हैं। स्टॉक के बारे में बात करेंगे, मार्केट कैप है 10,518 करोड़ की, डेट है 68,805 करोड़ का, pledge percentage zero. Share holding pattern की बात करेंगे, लास्ट थ्री क्वार्टर्स में प्रमोटर्स की 21.70 से 21.69 ऑलमोस्ट कांस्टेंट है। एफ आई आईज की 32.16 से 33.65 बढ़ी है। डी आई आईज की 12.09 से 12.88 बढ़ी है। पब्लिक यानी रिटेलर्स 30.37 से 28.10, रिटेलर की तो यहाँ कम होगी होगी क्योंकि एफ आई आई और डी आई की जहाँ ज़्यादा मिलेगी वहाँ रिटेलर की कम ही मिलेगी। अदर्स की 3.68 से 3.68 कांस्टेंट है। ये है इस स्टॉक का वन डे का चार्ट। वन डे के चार्ट में आरएसआई चल रही है 42। ये है वन वीक का चार्ट। वन वीक के चार्ट में आरएसआई चल रही है 47 और ये है वन आवर का चार्ट। वन आवर के चार्ट में आरएसआई है 54। कुल मिला के तीनों चार्ट में अच्छी आरएसआई चल रही है, बाइंग जोन में है आप कह सकते हैं। ये स्टॉक 313 का हाई लगा के 216 का लो यहाँ पे लगाया इसने। अगर आप इस चार्ट को अच्छे से देखोगे तो some kind of M pattern, जैसा कि आप वीकली चार्ट में भी देख सकते हैं, डेली चार्ट में अगर आप बनाने की कोशिश करोगे तो एम पैटर्न काइंड ऑफ बन जाएगा। तो इस स्टॉक ने some kind of M pattern बनाया है और ये स्टॉक आज की डेट में 228.95 पे बंद हुआ है। तो अभी इस स्टॉक में बहुत लोग कंफ्यूज हैं, बहुत लोग पैनिक में हैं कि क्या करें। मेरे पास भी बहुत क्वेरीज आई थी, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो देखिए, जो लोग अभी ऊपर के लेवल पे इन्वेस्टेड हैं या तो अभी करंट मार्केट प्राइस पे बाय कर सकते हैं, इस स्टॉक को एक्यूमुलेट कर सकते हैं। जो लोग इस स्टॉक में फ्रेश एंट्री देख रहे हैं, अगर आप ये ट्रेंड लाइन देख रहे हो, एक इस ट्रेंड लाइन को अगर ये ब्रेक करता है ऊपर की तरफ, तो ब्रेक मीन्स 231 यानी 231 का लेवल अगर ऊपर की तरफ ब्रेक करता है, आप एंट्री ले सकते हैं। टारगेट होंगे 238, 256, 278। और अगर ये फिर से दोबारा नीचे आ जाता है ये ट्रेंड लाइन ब्रेक करके, तो इसके नीचे के सपोर्ट होंगे 220 एंड 195 और नीचे भी जा सकता है। लेकिन ध्यान रहे, जो लोग न्यू या फ्रेश एंट्री इस स्टॉक में ले रहे हैं, according to my strategy 3 to 5% book your profit and exit. जो लोग इस स्टॉक में बहुत ऊपर के टारगेट देख रहे हैं वो इस स्टॉक को होल्ड कर सकते 278 तक भी।
आप अपना डिसीजन ले सकते हैं या, या फिर आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कांटेक्ट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये थी इस स्टॉक की बेस्ट एनालिसिस। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरा टेलीग्राम चैनल है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। और वीडियो अच्छी नहीं लगी हो आप डेफिनेटली डिसलाइक कर सकते हैं, आपके डिसलाइक्स मुझे मोटिवेट करते रहेंगे और मैं स्टॉक्स की एनालिसिस में प्रोफिशिएंसी लाता रहूँगा। So thank you friends, thanks a lot, bye bye for now.